और इस बीच में बड़ी ख़बर की तरब रुख करते। बताते चले की ट्रइबरों ने फिर जाम लगा दिया है। हेट अंड रन केस में अभी भी जाम लगा हुआ निज़र आरा। अज मेर मेर कोटा राज मार्ग पर ये चका जाम किया गया। जाम के चलती राजमार्ग पर लंबी बानों की कतारे नज़र आ रही है पुलिस प्रस्टाशन समझाइस में जुट्यू ही है समझानी की कोशिश कर रही है सरकार ट्रक यूनियन के बीच बादशीत के बाद भी ये जाम लगाया गया है ट्रक चालकों ने कानून को निरस्ट करने की मांग की है बता दे कि कल ही देर रात ग्रिमंट्राले में बादशीत हुई देर वारता के बाद ही आपको बता दे कि ये कानून को रोक दिया गया कि इस हिट एंड रन कानून को फिलाल अभी लागू नहीं किया जाएगा लेकिन उसके बाद भी अजमेर में ट्रक जाम किया गया है ये वो तज़्वीरे हैं कि ट्रक जाम करने की बाद लंबी कतारे लगी हुई इस खबर पर हमारे समवादा था अशोक जुड़े वे अशोक बाटी वहाँ पर ये जाम लगाया गया है बताया जा रहा है कि सभी से समझाईश की जारी है आपको बता दें जो सरकार ने हैं उसको कानून पर फिलाल रोक लगा दी लेकिन ड्राइवर तक ये जो बात हैं वो नहीं पहुंची है देर रात को ये कारवाई हुई है उसके बाद जो ड्राइवर चलते रहते हैं उनको ये जानकर नहीं मिली थी इसके चलते हैं उन्होंने पूरो जो निर्देश मिले थे अलग-अलग इस्थानों पर जाम के तो अगर कुछ ड्राइवर भी अगर ट्रक खड़ा करके खड़े हो जाते हैं और जाम लगा लेते हैं तो लंबी कातारे यहाँ पर आवशक रूप से लग जाती है क्योंकि ट्रक चालक है उनको थोड़ा समझने में समय लगेगा उनको जो उनके जो पदादीकारी है उनके निर्देश के बाद ही जाम खोलेंगे तो उनका कहना है कि जब तक निरस्त नहीं कि जाता है इस कानून को तब तक उनका जो आंदूलन जारी रहेगा फिलाल जो है समझाईश का दोर जारी है उनका यह कहना है कि हमारे जो पदादीकारी है उनकी ओर से जो निर्देश मिलेंगे उसी तहट हम जो है कारवाई करेंगे जी बिलकुल लेकिन अशोक All India Motor Transport Congress से कल रात ग्रिमंत्राले बे बात हुई और उसके बाद प्रावधानों के प्रावधानों को अभी लागू नहीं किया जाएगा और उसके बाद All India Motor Transport Congress से बाचीत के बाद ही कोई फैसला लिया जाएगा आप जैसा बोलने है तो क्या अभी तक इनके पास कोई आप जब समझाने की कोशिक की जा रही है तब भी क्या समझने को तैयार नहीं है कि बल्लकुल कई लोग जो है बहुत बपर शुक्रिया जानकारी देने के लिए